किसी भी मैन्युफैक्चरर को, प्रोड्यूसर को गुड्स को प्रोड्यूस करने के लिए उसको डिफरेंट टाइप ऑफ जो है वहाँ पर पेमेंट करने पड़ते हैं। वहाँ पर कुछ पेमेंट फिक्स्ड नेचर के होते हैं, कुछ पेमेंट जो है वो वेरिएबल नेचर के होते हैं। जैसे कि बिल्डिंग की कॉस्ट हो गई वो फिक्स्ड है, लेकिन वहीं पर मशीन का कॉस्ट हो गया वो भी फिक्स्ड है, लेकिन वहीं पर लेबर हो गया, रॉ मटेरियल हो गया, ये सब क्या है, वेरिएबल नेचर के होते हैं। यानी कि अगर मैन्युफैक्चरर को कोई गुड प्रोड्यूस करना है तो उसको अलग अलग टाइप के पेमेंट करने पड़ते हैं। मशीन खरीदनी पड़ेगी, लेबर को जो है वहाँ पर सैलरी या वेज देना पड़ेगा, रॉ मटेरियल परचेज करना पड़ेगा, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करना पड़ता है, गवर्नमेंट को टैक्सेस पे करना पड़ता है। यानी कि बहुत सारे पेमेंट होते हैं, बहुत सारे खर्चे होते हैं जो कि गुड्स को प्रोड्यूस करने के लिए मैन्युफैक्चरर को करना पड़ता है। तो वो जो खर्चे करता है, जो एक्सपेंडिचर वो करता है, उसी को हम क्या कहते हैं, कॉस्ट कहते हैं। एक्सपेंडिचर यानी कि व्यय made by manufacturer to produce goods termed as cost, यानी कि जो भी खर्चे एक गुड्स को बनाने के लिए, जो भी खर्चे मशीन पर, लेबर पे, रॉ मटेरियल पे, इलेक्ट्रिसिटी पे या फिर जो भी खर्चे आ रहे हैं, उन सभी खर्चों को ही क्या कहा जाता है, कॉस्ट कहा जाता है। क्लियर। तो मैन्युफैक्चरर के पॉइंट ऑफ व्यू से कॉस्ट क्या हो गया, कॉस्ट वो हो गया जो उस गुड्स को बनाने में मैन्युफैक्चरर ने खर्चा किया है, जो भी पैसा लगाया है उस गुड्स को प्रोड्यूस करने में, हर टाइप का खर्चा वो कॉस्ट कहलाएगा। क्लियर। अब अगर प्रोड्यूसर को कुछ भी प्रोड्यूस करना है, आउटपुट जो है प्रोड्यूस करना है, तो उस केस में प्रोड्यूसर को इनपुट्स लगाने पड़ते हैं, यानी कि land, labour, capital, raw material, इन सब का यूज़ करके जो है उनको प्रोडक्ट को बनाना होता है। क्लियर। तो अब जो इनपुट्स यूज़ होती हैं उसमें से कुछ इनपुट्स ऐसी होती हैं जो कि हमें एक्सटर्नल सोर्सेज यानी कि आउटसाइडर से जो है हायर करना पड़ता है, और वहीं पर कुछ इनपुट्स ऐसे होते हैं जो ऑनर होता है वो अपने पास से ही लगा देता है, जो ऑनर है वो अपने पास से ही लगा देता है। क्लियर। तो ऐसे इनपुट्स, ऐसे इनपुट्स जो कि आप एक्सटर्नल सोर्सेज से या फिर आउटसाइडर से हायर करते हैं, उनके लिए जो एक्सपेंडिचर आता है उसको कहते हैं एक्सप्लिसिट कॉस्ट। क्लियर। तो in order to produce output the firm need to employ inputs like land, labour, capital. There are some inputs which is hired from external sources or outsiders like employee, raw material, building on rent, etc. यहाँ पर क्या है कि आप जो है एम्प्लॉय है तो बाहर से लेना है, रॉ मटेरियल तो सप्लायर से लेना है, बिल्डिंग ऑन रेंट तो जो बिल्डिंग का ओनर होगा उससे लेना है तो उसको आपको पैसा देना पड़ेगा, रॉ मटेरियल जिससे परचेज किया उसको पैसा देना होगा, एम्प्लॉय को हायर किया तो एम्प्लॉय को जो है सैलरी देनी पड़ेगी। तो ये सब क्या है, इन इस सब में जो है आप जो है कहीं ना कहीं एक्सटर्नल सोर्सेज के भी आउटसाइडर को पैसा पे करते हो। तो इसमें जो एक्सपेंडिचर आता है, expenditure incurred on these input are called explicit cost. Clear. वहीं पर ऐसे इनपुट्स जिनको आपने अपने पास से लगाया है, अपने पास से लगाया है, उस पे जो खर्चा आता है उसको कहते हैं implicit cost. There are some inputs that belongs to owners and are being employed in the business. जैसे कि, जैसे कि आपने अपना लैंड यूज किया है बिजनेस के लिए तो उस पर रेंट आपको मिलना चाहिए। इसी तरीके से आपने अपना कैपिटल लगाया है बिजनेस में तो उसका इंटरेस्ट आपको जो वहाँ पर मिलना चाहिए। क्लियर। तो जो ये कॉस्ट होती है इस पे जो एक्सपेंडिचर आता है उसको कहते हैं इम्प्लिसिट कॉस्ट। यहाँ पर कैलकुलेट कैसे होता है इम्प्लिसिट कॉस्ट, आपको ध्यान रखना। देखिए जो आउटसाइडर्स हैं, जिस सैलरी की बात हुई एम्प्लॉय को वो दे दिया, जितने में मार्केट में रेट चल रहा है रॉ मटेरियल उतने में परचेज कर लिया, जितना रेंट मार्केट में चल रहा है रेट उस हिसाब से आपने जो है बिल्डिंग में जो है रेंट दे दिया, लेकिन जब आप खुद का सामान वहाँ पर लगाते हो तो आप खुद को किस हिसाब से पेमेंट करोगे? तो खुद को जो आप पेमेंट करोगे, आपने अपना लैंड लगाया है तो जो मार्केट में रेंट चल रहा होगा उतने एरिया का, उतने ज़मीन का, उस हिसाब से आप जो है अपने लिए रेंट वहाँ पर दोगे। इसी तरीके से कैपिटल पे इंटरेस्ट की बात हो गई तो आपने जो कैपिटल लगाया है उतना ही अगर कहीं आप जो है किसी बैंक में एफडी करते हैं या फिर कहीं और इन्वेस्ट करते, उस पर जो इंटरेस्ट मिलता उसी हिसाब से जो है आपको वहाँ पर इंटरेस्ट मिलेगा। क्लियर? तो इम्प्लिसिट कॉस्ट को ऐसे कैलकुलेट करना है। क्लियर? तो एक्सप्लिसिट कॉस्ट और इम्प्लिसिट कॉस्ट, ये दो टाइप के कॉस्ट होते हैं। एक्सप्लिसिट कॉस्ट जहाँ पे आप आउटसाइडर को पेमेंट करते हो, एक्सपेंडिचर करते हो, और इम्प्लिसिट कॉस्ट जहाँ पे अपने लगाए रिसोर्सेज पे जो है आप पेमेंट करते हो। क्लियर? तो ये बात हो गई टाइप ऑफ कॉस्ट की। अब बात कर लें शॉर्ट रन कॉस्ट की। तो देखिए शॉर्ट रन कॉस्ट में हम तीन टाइप के कॉस्ट यहाँ पर कैलकुलेट करते हैं, टोटल कॉस्ट, एवरेज कॉस्ट और मार्जिनल कॉस्ट। अब बात आती है पहले टोटल कॉस्ट की। तो टोटल कॉस्ट में भी क्या है, दो टाइप के कॉस्ट है। जैसा कि आपको पता है कि शॉर्ट रन में क्या होता है, जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं वो कुछ वेरिएबल होते हैं, कुछ फिक्स्ड होते हैं। तो जो वेरिएबल होते हैं उनके लिए अलग कॉस्ट आएगी, जो फिक्स्ड होते हैं उनके लिए अलग कॉस्ट आती है। क्लियर? तो the cost that a firm incurs to employ these fixed inputs like land, building, ये सब क्या है, फिक्स्ड इनपुट है। ये चाहे आप एक यूनिट प्रोड्यूस करो, चाहे दस यूनिट प्रोड्यूस करो, चाहे एक भी यूनिट प्रोड्यूस मत करो, इस पे आपका खर्चा आना ही आना है। अगर आपने बिल्डिंग रेंट पे ले रखा है तो आपको रेंट देना है, चाहे आपने उस महीने दस यूनिट बनाया हो, चाहे आपने एक हज़ार यूनिट बनाया हो, आपको रेंट देना है। चाहे आपने एक भी नहीं बनाया तभी आपको रेंट देना पड़ेगा। क्लियर? लैंड हो गया, लैंड का रेंट देना हो गया, बिल्डिंग हो गया, बिल्डिंग का रेंट देना होगा, एम्प्लॉय को सैलरी देनी होगी। तो ये जो है फिक्स टाइप के इनपुट्स हो जाते हैं। क्लियर? तो ये क्या है, इस पे जो एक्सपेंडिचर आता है उसको हम कहते हैं टोटल फिक्स्ड कॉस्ट, यानी कि फिक्स्ड इनपुट पे जो कॉस्ट आ रही है उसको कहते हैं total fixed cost. Whatever amount of output the firm produces, this cost remain fixed for the firm. तो फर्म चाहे जितना भी अमाउंट प्रोड्यूस करे ये कॉस्ट फिक्स्ड रहता है। क्लियर? जो आप लैंड या बिल्डिंग पे लगाते हो, मशीनरी पे लगाते हो। क्लियर? अब मशीन आपने एक लाख की खरीद ली तो एक लाख आ गया, आप चाहे उस मशीन से एक यूनिट बनाओ चाहे दस यूनिट बनाओ, वो खर्चा रहेगा। इसी तरीके से जो अगली कॉस्ट है वो है टोटल वेरिएबल कॉस्ट। तो वेरिएबल इनपुट्स पे जो आप कॉस्ट इनकर कर रहे हो उसको टोटल वेरिएबल कॉस्ट कहते हैं, जैसे रॉ मटेरियल। तो अब चाहे अब आप एक यूनिट बनाओगे तो वो वहाँ पे क्या होगा कि आपको एक यूनिट के हिसाब से जो है रॉ मटेरियल चाहिए होगा, दस यूनिट बनाओगे तो ज़्यादा रॉ मटेरियल चाहिए होगा। तो यानी कि एक यूनिट बनाओगे तो वहाँ पर अलग कॉस्ट होगी, दस यूनिट बनाओगे तो वहाँ पर अलग वेरिएबल की कॉस्ट होगी। तो जो वेरिएबल फैक्टर्स हैं, वेरिएबल इनपुट्स हैं, उन पर जो एक्सपेंडिचर आता है उसको कहते हैं टोटल वेरिएबल कॉस्ट। और ये जो है वेरी करता है डिपेंडिंग ऑन द प्रोडक्शन. आप कितना प्रोडक्शन कर रहे हो उसके हिसाब से वेरिएबल कॉस्ट वेरी करेगा, चेंज करेगा। एक यूनिट प्रोड्यूस करोगे तो वेरिएबल कॉस्ट अलग होगा, दस यूनिट प्रोड्यूस करोगे तो वेरिएबल कॉस्ट बढ़ जाएगा। क्लियर? इसी तरीके से टोटल फिक्स्ड कॉस्ट की बात करें तो वो फिक्स रहेगा, चाहे आप एक यूनिट प्रोड्यूस करो चाहे वो दस यूनिट प्रोड्यूस करो। क्लियर? तो अब आपको पता चल गया दो चीज, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट और टोटल वेरिएबल कॉस्ट। तो अब जो है टोटल कॉस्ट कैसे निकालोगे शॉर्ट रन में, तो शॉर्ट रन में टोटल कॉस्ट के लिए क्या करना पड़ेगा, जो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट है और जो टोटल वेरिएबल कॉस्ट है उन दोनों को प्लस कर दीजिए, आपका आ जाएगा टोटल कॉस्ट। तो adding the fixed and variable cost we get the total cost, यानी शॉर्ट फॉर्म में हम TC से डिनोट करते हैं, TC is equal to TVC यानी total variable cost plus TFC यानी कि टोटल फिक्स्ड कॉस्ट। क्लियर? तो टोटल कॉस्ट के इस पूरे कॉन्सेप्ट से आपने एक चीज ध्यान देनी है कि in order to increase the production of output the firm must employ more of the variable input. By production बढ़ाना है तो आपको ज़्यादा वेरिएबल इनपुट लगाना पड़ेगा, प्रोडक्शन कम है तो कम वेरिएबल इनपुट चाहिए होगा, प्रोडक्शन ज़्यादा है तो ज़्यादा वेरिएबल इनपुट चाहिए होगा। यानी कि total variable cost and total cost will increase. यानी कि जैसे जैसे प्रोडक्शन बढ़ेगा वैसे वैसे टोटल वेरिएबल कॉस्ट और जो टोटल कॉस्ट है वो दोनों इंक्रीज करेगा। क्लियर? क्यों? क्योंकि टोटल कॉस्ट में फिक्स कॉस्ट के साथ साथ वेरिएबल कॉस्ट भी है, तो जब टोटल वेरिएबल कॉस्ट इंक्रीज करेगा तो टोटल कॉस्ट भी इंक्रीज करेगा। Therefore as output increases total variable cost and total cost increases. ये आप ध्यान रखिएगा। क्लियर? अब हम बात कर लें कि इनको कैसे फिगर में शो करते हैं, कैसे शेड्यूल में शो करते हैं, कैसे कैलकुलेट किया जाता है, कैसे ग्राफ बनेगा। क्लियर? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट के लिए देखते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि आपने जीरो यूनिट यानी कि एक भी यूनिट नहीं बनाई, फिर भी टोटल फिक्स्ड कॉस्ट वहाँ पर ट्वेल्व रुपीज़ है। क्लियर? आपने वह एक यूनिट बनाई बारह रुपये, दो यूनिट बनाई तब भी बारह रुपये, तीन यूनिट बनाई तब भी बारह रुपये, चार यूनिट बनाई तब भी बारह रुपये और फिफ्थ यूनिट बनाया तो भी बारह रुपये आपको यहाँ पर टोटल फिक्स्ड कॉस्ट लगनी लगनी है। क्लियर? तो अब आपको जो है इसको ग्राफ में शो करना है। तो पहले हम टोटल फिक्स्ड कॉस्ट को कैसे ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हैं वो आपको देखना है कि कैसा कर्व होता है इसका। तो आपको क्या करना है, पहले एक्स और वाई एक्सिस बना लेना है। एक्स एक्सिस पे आपको आउटपुट यूनिट्स में लिख लेना है और वाई एक्सिस पे आपको फिक्स्ड कॉस्ट जो है वो रुपीज़ में लिख लेना है। Clear? Total fixed cost rupees में लिख लेना है। अब आप यहाँ पे देख रहे होगे कि एक यूनिट के लिए भी बारह रुपये है, दो यूनिट के लिए भी बारह रुपये है, तीन यूनिट के लिए भी टोटल फिक्स्ड कॉस्ट बारह रुपये है और जीरो यूनिट के लिए भी टोटल फिक्स्ड कॉस्ट बारह रुपये है। तो यानी यहाँ पर जो कर्व होगा वो कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन होगा जो कि एक्स एक्सिस के पैरेलल होगा, हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन होगा। क्योंकि सभी यूनिट्स के लिए बारह रुपये हैं तो कर्व कैसा बन जाएगा, कुछ इस तरीके से जो है आपका एक स्ट्रेट लाइन बनेगा। एक यूनिट में भी बारह, दो यूनिट में भी बारह, तीन यूनिट में भी बारह, चार यूनिट में भी बारह, पांचवें यूनिट में भी बारह ही fixed cost, total fixed cost यहाँ पर है। क्लियर? तो एक हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन यहाँ पर बन जाएगा। तो टीएफसी क्या हो गया, TFC curve is a horizontal straight line parallel to x axis showing that total fixed cost remains same at all level of output. यानी कि टोटल फिक्स्ड कॉस्ट क्या है वो सेम रहता है सभी लेवल ऑफ आउटपुट पे और वो एक्स एक्सिस के पैरेलल होता है और हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन होता है। तो ये पॉइंट इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि कहीं कहीं पे क्वेश्चन को पूछा जाता है, एमसीक्यूज में ही पूछ लिया जाता है, या फिर आपको जब लिखना होगा शॉर्ट रन कॉस्ट में टोटल फिक्स्ड कॉस्ट के बारे में तो आप इस चीज़ को लिख सकते हैं कि टोटल फिक्स्ड कॉस्ट कर्व क्या है, हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन होता है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है and it remains same at all level of output. Clear? तो और एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है कि इन शॉर्ट रन टीएफसी यानी कि total fixed cost remain constant even when output is zero. तो वही चीज़ हो गई कि remain same at all level of output. Clear? अब बात कर लें टोटल वेरिएबल कॉस्ट के लिए कि टोटल वेरिएबल कॉस्ट का शेड्यूल और जो है ग्राफ कैसे बनेगा। तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि आपको जो है डिफरेंट आउटपुट्स के लिए टोटल वेरिएबल कॉस्ट यहाँ पर दे दिया जाएगा। क्लियर? तो जीरो आउटपुट के लिए जीरो रहेगा क्योंकि आपने एक भी यूनिट नहीं बनाई तो वेरिएबल इनपुट्स पे आपने एक रुपये भी खर्चा नहीं किया। भाई एक भी यूनिट नहीं बनाना है तो आप रॉ मटेरियल परचेज ही नहीं करोगे, लेकिन जब एक यूनिट बनाना होगा तब आपने छः रुपये का रॉ मटेरियल परचेज कर लिया।
दो यूनिट बनाना हुआ तब आपने दस रुपये का रॉ मटेरियल परचेज कर लिया। क्लियर। तो इस तरीके से जो है टोटल वेरिएबल कॉस्ट जो है वो यूनिट के हिसाब से बढ़ता चला जाता है। क्लियर। तो अब यहाँ पर आपको जो है डेटा दे दिया गया है, आपको क्या करना है, इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर लेना है। तो आपको simple X axis, Y axis, X axis पे आउटपुट लिख लेंगे, वाई एक्सिस पे वेरिएबल कॉस्ट लिख लेंगे और जो है, अ, पॉइंट्स को मैच कर देंगे। तो क्या आ जाएगा, कुछ इस तरीके से आपका जो है कर्व वहाँ पर बन जाएगा कि एक आउटपुट के लिए सिक्स, दो आउटपुट के लिए टेन, तीन आउटपुट के लिए फिफ्टीन, फोर्थ आउटपुट के लिए ट्वेंटी फोर और फिफ्थ आउटपुट के लिए थर्टी फाइव। तो कुछ इस तरीके से जो है आपका इनवर्सली एस शेप्ड कर्व आ जाएगा। इसको क्या कहते हैं, इनवर्सली एस शेप्ड कर्व। और आपको यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देनी है कि जो वेरिएबल कॉस्ट है वो जीरो से स्टार्ट हो रहा है। क्यों? क्योंकि जीरो पे जीरो वेरिएबल कॉस्ट है, जीरो पे फिक्स्ड कॉस्ट ट्वेल्व थी, यानी कि जीरो पे कुछ ना कुछ फिक्स्ड कॉस्ट रहेगी, लेकिन वेरिएबल कॉस्ट के केस में जीरो पे जीरो ही रहेगा, क्योंकि आप एक भी यूनिट नहीं बना रहे हो तो एक भी पैसा खर्च आपका नहीं हो रहा है। क्लियर। तो TVC यानी कि total variable cost curve is inversely S shaped as it initially increases at decreasing rate and later it increases at increasing rate। यानी कि शुरुआती में क्या करता है कि कम रेट से जो है इंक्रीज हो जाता है, लेकिन बाद में हायर रेट से इंक्रीज होता है। तो इसीलिए पहले ये क्या है, थोड़ा सा डाउन है, उसके बाद फिर देखिए जैसे जैसे प्रोडक्शन बढ़ा है तैसे तैसे ये जो है और ज़्यादा तेज ये स्पीड में इंक्रीज हो रहा है। क्लियर। तो एस शेप्ड कर्व क्यों है? क्योंकि इनिशियल में डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज तो हो रहा है लेकिन कम रेट से हो रहा है, और उसके बाद जो है लेटर वो क्या हो रहा है कि इंक्रीज हो रहा है लेकिन ज़्यादा रेट से इंक्रीज हो रहा है, यानी कि शुरुआत में धीरे धीरे आगे जा रहा है और आगे चल के बहुत तेज आगे जा रहा है। क्लियर। अब आपने टोटल फिक्स्ड कॉस्ट देख लिया, टोटल वेरिएबल कॉस्ट देख लिया। अब TFC यानी टोटल फिक्स्ड कॉस्ट और टोटल वेरिएबल कॉस्ट को जब प्लस करते हैं, ऐड करते हैं, तो क्या आ जाता है आपके पास, टोटल कॉस्ट आ जाता है। तो टोटल कॉस्ट का शेड्यूल कुछ इस तरीके से रहेगा। आपके पास TFC दे दिया जाएगा, आपको टोटल वेरिएबल कॉस्ट दे दिया जाएगा। क्वेश्चन में आपको बोला जाएगा कि टोटल कॉस्ट कैलकुलेट करिए, शॉर्ट रन में टोटल कॉस्ट कैलकुलेट करिए। तो आप आसानी से जो है यहाँ पर फॉर्मूला आपको पता है कि total fixed cost plus total variable cost is equal to total cost. तो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट को टोटल वेरिएबल कॉस्ट से प्लस कर देना है, आपको टोटल कॉस्ट निकल जाएगा हर यूनिट के लिए। लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि वहाँ पर टोटल कॉस्ट दे देगा, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट दे देगा, टोटल वेरिएबल कॉस्ट पूछ लेगा। तो सिंपल सा आपको टोटल कॉस्ट में से टोटल फिक्स्ड कॉस्ट माइनस कर देंगे तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट आ जाएगा। वहीं पर टोटल कॉस्ट में से टोटल वेरिएबल कॉस्ट माइनस कर देंगे तो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट आ जाएगा। तो कुछ भी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप आसानी से उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जीरो यूनिट के लिए फिक्स्ड कॉस्ट क्या है, ट्वेल्व रुपीज, वहीं पे वेरिएबल कॉस्ट क्या होगी, जीरो होगी, क्योंकि जीरो यूनिट प्रोड्यूस किया है आपने। तो टोटल कॉस्ट क्या हो जाएगी, ट्वेल्व प्लस जीरो ट्वेल्व। इसी तरीके से वन यूनिट के लिए क्या है, फिक्स्ड कॉस्ट ट्वेल्व रुपीज रहेगी और वेरिएबल कॉस्ट सिक्स रुपये आ गई। तो ट्वेल्व प्लस सिक्स टोटल कॉस्ट कितना हो गया, एटीन। इसी तरीके से हर यूनिट के लिए आपने जो यहाँ पर कैलकुलेट कर लिया है। क्लियर। अब आपको क्या करना है, सिंपल सा फिर से ग्राफ लेके इसको प्रेजेंट करना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप एक्स एक्सिस पे आउटपुट लिखेंगे, वाई एक्सिस पे टोटल कॉस्ट लिख देंगे। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि टोटल कॉस्ट क्या है, टोटल कॉस्ट जीरो से नहीं ट्वेल्व से स्टार्ट हो रही है, यानी कि जहाँ से टोटल फिक्स्ड कॉस्ट शुरू हो रही थी वहीं से टोटल कॉस्ट भी स्टार्ट हो रही है। क्लियर। और टोटल वेरिएबल कॉस्ट जीरो से स्टार्ट होती है। तो ग्राफिकली कुछ इस तरीके से जो है आपके कर्व्स बनेंगे। तो यहाँ पर हमने total fixed cost, total variable cost और टोटल कॉस्ट तीनों का कर्व शो कर दिया है। तो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट क्या है, हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन रहेगी जो कि पैरेलल टू एक्स एक्सिस यानी कि आउटपुट के पैरेलल रहेगी। वहीं पर जो टोटल वेरिएबल कॉस्ट है वो इनवर्सली एस शेप्ड है जो कि जीरो से स्टार्ट होती है और इंक्रीज करती है। शुरुआत में धीरे धीरे इंक्रीज करती है और बाद में हायर रेट से इंक्रीज करती है, जैसे जैसे आउटपुट बढ़ेगा उसका इंक्रीजिंग रेट बढ़ जाएगा। क्लियर। उसके बाद जो टोटल कॉस्ट है, टोटल कॉस्ट कहाँ से शुरू होगा, जहाँ से टोटल फिक्स्ड कॉस्ट शुरू हो रहा है वहीं से टोटल कॉस्ट का कर्व जो है स्टार्ट होगा और वो इंक्रीज करेगा, वो भी इनवर्सली एस शेप्ड है और इंक्रीज करेगा। क्लियर। तो TC यानी total cost curve is also inversely S shaped and total cost derive its shapes from the TVC. Total variable cost से ही टोटल कॉस्ट का जो है कर्व आता है। क्यों? क्योंकि टोटल कॉस्ट में टोटल वेरिएबल कॉस्ट का ज़्यादा वो है इन्फ्लुएंस रहता है, वो वेरी करता रहता है, इसलिए टोटल कॉस्ट भी वेरी कर रहा होता है। क्लियर। क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट तो फिक्स है, वेरिएबल कॉस्ट की वजह से ही टोटल कॉस्ट क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है, इसीलिए इन्वर्सली जो एस शेप्ड है वो टोटल वेरिएबल कॉस्ट की वजह से ही है। Total cost is equal to total fixed cost as zero output, यानी कि जीरो आउट पे टोटल कॉस्ट क्या होगा, वो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट के बराबर होता है। क्लियर। ये दूसरा रिलेशनशिप आपको देखने को मिल गया। वहीं पर तीसरा पॉइंट है कि TC एंड टीवीसी यानी कि total cost and total variable cost curves are parallel to each other as vertical distance between them is TFC, total fixed cost, which remains constant at all output level. यानी कि यहाँ पर क्या है कि जो टोटल कॉस्ट का कर्व देख रहे हैं और जो टोटल वेरिएबल कॉस्ट का कर्व देख रहे हैं, दोनों क्या है, पैरेलल रहेंगे, क्योंकि टोटल कॉस्ट में टोटल फिक्स्ड कॉस्ट और ऐड हो गया है, तो इसलिए क्या है, दोनों एक साथ नहीं आ सकते हैं, दोनों पैरेलल चलेंगे। क्लियर। दोनों एक पॉइंट से नहीं चलेंगे, दोनों मैच नहीं करेंगे, दोनों पैरेलल चलेंगे। क्लियर। तो ये आपको ध्यान रखना है कि टोटल कॉस्ट और टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी पैरेलल है। टोटल कॉस्ट को जो शेप मिलता है वो टोटल वेरिएबल कॉस्ट की वजह से मिलता है, इन्वर्सली एस शेप्ड होता है, और टोटल कॉस्ट जो है वो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट से शुरू होता है। क्लियर। तो ये आपको हो गया कॉन्सेप्ट टोटल कॉस्ट का। अब आता है next concept, that is average cost. तो एवरेज कॉस्ट क्या होता है, सिंपल सा, average cost refers to per unit cost, यानी एक यूनिट को प्रोड्यूस करने की कितनी कॉस्ट आ रही है उसको एवरेज कॉस्ट कहा जाता है। तो एवरेज कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो सिंपल सा टोटल कॉस्ट को नंबर ऑफ क्वांटिटी से डिवाइड कर दीजिए, आपका एवरेज कॉस्ट आ जाएगा। तो obtained by dividing total cost by quantity produced, तो आ जाएगा एवरेज कॉस्ट, यानी कि AC is equal to TC by Q. AC यानी average cost equal to total cost TC divided by Q यानी कि क्वांटिटी। क्लियर। आपको पता है कि शॉर्ट रन में कुछ कॉस्ट फिक्स होते हैं, कुछ कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट होते हैं। तो यहाँ पर भी आप जो है टोटल फिक्स्ड कॉस्ट और टोटल वेरिएबल कॉस्ट के बेसिस पे एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट क्या हो जाएगा, total fixed cost divided by quantity. वहीं पर एवरेज वेरिएबल कॉस्ट क्या हो जाएगा, total variable cost divided by quantity. तो आप जो है जो एवरेज कॉस्ट है जिसको हम ए भी कहते हैं या फिर AC कहते हैं, एवरेज टोटल कॉस्ट या फिर एवरेज कॉस्ट। तो इसको जो है आप इन एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट के बेसिस पे भी निकाल सकते हो। क्या करना है, दोनों को प्लस कर देना है, यानी कि पहले एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट निकाल लीजिए, फिर एवरेज वेरिएबल कॉस्ट निकाल लीजिए, फिर एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट को एवरेज वेरिएबल कॉस्ट में प्लस कर दीजिए, आपको आ जाएगा एवरेज कॉस्ट या फिर एवरेज टोटल कॉस्ट। क्लियर। तो चाहे टोटल कॉस्ट को क्वांटिटी से डिवाइड कर देंगे तो भी एवरेज कॉस्ट निकल जाएगी, चाहे पहले फिक्स्ड कॉस्ट का एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट निकालिए और वेरिएबल कॉस्ट का एवरेज वेरिएबल कॉस्ट निकालिए और उन दोनों को प्लस कर दीजिए तो भी आपका जो है एवरेज कॉस्ट कैलकुलेट हो जाएगा। क्लियर। तो अब हम देखते हैं एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट का ग्राफ और शेड्यूल कैसे बनता है। तो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट कैसे कैलकुलेट होगा, हमने पहले बता दिया कि आपको आउटपुट और टोटल फिक्स्ड कॉस्ट दिया रहेगा, आउटपुट और टोटल फिक्स्ड कॉस्ट। तो आपको सिंपल सा क्या करना है, total fixed cost divided by output कर देना है, आपको हर यूनिट के लिए जो है average cost, average fixed cost पता चल जाएगी। तो कुछ इस तरीके से आप देखेंगे तो जीरो आउटपुट के लिए टोटल फिक्स्ड कॉस्ट कितनी है, 12। तो यहाँ पर आप देखेंगे एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट में तो 12 डिवाइडेड बाई 0 तो क्या होगा, इन्फिनिटी हो जाएगा। क्लियर, 12 डिवाइडेड बाई 0 इन्फिनिटी होती है। उसके बाद वन आउटपुट के लिए फिक्स्ड कॉस्ट क्या है, 12। 12 जो फिक्स्ड कॉस्ट है वो तो जो है फिक्स ही रहेगी, तो वन यूनिट के लिए भी क्या है 12, तो 12 डिवाइडेड वन वन कर देंगे 12 आ जाएगा। इसके बाद टू यूनिट के लिए क्या है, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट 12 है, तो सेकेंड यूनिट के लिए भी 12 है, तो यानी कि 12 डिवाइडेड बाई 2 कर देंगे 6 आ जाएगा। थ्री यूनिट के लिए 12 है तो 12 को 3 से डिवाइड करेंगे 4 आ जाएगा। इसी तरीके से नेक्स्ट के लिए 3 और नेक्स्ट के लिए 2.40 आ जाएगा। क्लियर। तो इस तरीके से आपको एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट कैलकुलेट कर लेना है। उसको फिर से सिंपल ग्राफिकली आप जब प्रेजेंट करेंगे तो एक्स एक्सिस पे आउटपुट, वाई एक्सिस पे आपको जो है एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट लिख लेना है और सारे पॉइंट्स को मैच करते चलना है कि वन आउटपुट पे कितना है, 12 है, 2 पे 6 है, 3 पे 4 है, 4 पे 3 है और 5 पे 2.40 है। तो ये सारे पॉइंट्स को मैच करेंगे तो कुछ इस तरीके से जो है आपको कर्व देखने को मिलेगा, जो कि स्लोपिंग डाउनवर्ड है, डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व है। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ये कभी भी एक्स एक्सिस को नहीं छुएगा। क्यों नहीं छुएगा? क्योंकि टोटल फिक्स्ड कॉस्ट कभी जीरो होगा ही नहीं। जब टोटल फिक्स्ड कॉस्ट कभी जीरो होगा ही नहीं तो जो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट कर्व है वो कभी जीरो जो है एक्स एक्सिस को टच नहीं करेगा और वहीं पर वाई एक्सिस को भी टच नहीं करेगा, क्योंकि फिक्स्ड कॉस्ट यहाँ पर जीरो पर भी है। तो इसीलिए जो है एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट कर्व वो ना ही वाई एक्सिस को टच करेगा ना ही एक्स एक्सिस को टच करेगा। क्लियर। तो ए एफ सी कर्व यानी कि average fixed cost curve slope downward as A F C falls with increase in output. तो यहाँ पर है डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व है। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे आउटपुट बढ़ रहा है वैसे वैसे जो एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट है वो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। आप देख सकते हैं वन यूनिट के लिए 12 था, फिर सेकंड यूनिट के लिए 6 हो गया, फिर थ्री, थर्ड यूनिट के लिए 4 हो गया, फोर्थ यूनिट के लिए 3 हो गया, फिफ्थ यूनिट के लिए 2.40 हो गया। यानी कि क्या करा, जैसे जैसे आउटपुट बढ़ रहा है वैसे वैसे ये जो ए एफ सी है वो डिक्रीज हो रहा है, इसलिए डाउनवर्ड स्लोपिंग है। वहीं पर नेक्स्ट जो है A F C curve is a rectangular hyperbola. जो ए एफ सी कर्व है वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, यानी कि जो एरिया है अंडर the curve वो हमेशा सेम रहेगा एट ऑल पॉइंट, सभी पॉइंट पे एरिया सेम रहेगा, इसलिए रेक्टेंगुलर हाइपरबोला भी है। क्लियर। तो यहाँ पर तीन चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। पहला कि जो ए एफ सी कर्व है वो एक्स और वाई एक्सिस को टच नहीं करेगा, दूसरा डाउनवर्ड स्लोपिंग है, तीसरा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला कर्व होता है एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट। तो इसी तरीके से आपको एवरेज वेरिएबल कॉस्ट का भी मिल जाएगा। तो वहाँ पर क्या करना है, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट में आपको आउटपुट दिया रहेगा, आपको टोटल वेरिएबल कॉस्ट दिया रहेगा, आपको एवरेज वेरिएबल कॉस्ट कैलकुलेट कर लेना है। सिंपल सा है कि टोटल वेरिएबल कॉस्ट को डिवाइडेड बाई क्वांटिटी कर दीजिए, आपको एवरेज वेरिएबल कॉस्ट निकल जाएगा। तो जीरो का जीरो ही रहेगा। वन के लिए यहाँ पर सिक्स वेरिएबल कॉस्ट है तो सिक्स बाई वन यानी कि सिक्स डिवाइडेड बाई वन यानी सिक्स आ जाएगा। सेकंड यूनिट के लिए टेन वेरिएबल कॉस्ट है तो टेन डिवाइडेड बाई टू फाइव आ जाएगा। इसी तरह थर्ड यूनिट के लिए, फोर्थ यूनिट के लिए, फिफ्थ यूनिट के लिए आप कैलकुलेट कर लेंगे। उसके बाद फिर आपको ग्राफिकली उसको प्रेजेंट कर लेना है। एक्स एक्सिस पे आउटपुट रहेगा और जो वाई एक्सिस है वहाँ पर एवरेज वेरिएबल कॉस्ट रहेगा। और जब आप सारे पॉइंट्स को मैच करेंगे तो कुछ इस तरीके से जो है आपको कर्व देखने को मिलेगा, यू शेप यानी average variable cost curve. Clear. इसी तरीके से अब आपने एवरेज वेरिएबल कॉस्ट निकाल लिया, एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट भी निकाल लिया, तो अब आसानी से जो है आप एवरेज कॉस्ट को कैलकुलेट कर सकते हैं और उसको ग्राफिकली उसका कर्व जो है प्रेजेंट कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको जो है वहाँ पर एवरेज कॉस्ट का कर्व देखने को मिलेगा। यहाँ आप शेड्यूल में देख सकते हैं कि आउटपुट दिया गया है, एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट दे दिया गया, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट दे दिया गया जो भी आपने पीछे निकाला। अब क्या करना है, सिंपल सा एएफसी और एवीसी यानी एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को प्लस कर देना है, आपको आ जाएगा एवरेज कॉस्ट या फिर एवरेज टोटल कॉस्ट आ जाएगा। उसको ग्राफिकली आप जो है एक्स एक्सिस पे आउटपुट, वाई एक्सिस पे एवरेज कॉस्ट रख दीजिए और जो है सारे पॉइंट्स को मैच कर दी तो आपको कुछ इस तरीके से यू शेप कर्व आपको देखने को मिल जाएगा। क्लियर। तो इस तरीके से जो है आपको एवरेज कॉस्ट कैलकुलेट करना है और एवरेज कॉस्ट का कर्व यू शेप में आएगा। नेक्स्ट जो है दैट इज मार्जिनल कॉस्ट। तो मार्जिनल कॉस्ट एक एक्स्ट्रा यूनिट बनाने पे जो कॉस्ट आती है उसी को क्या कहते हैं, मार्जिनल कॉस्ट कहते हैं। Marginal cost refers to addition to total cost when one more unit of output is produced. अब सपोज करें कि जो टोटल कॉस्ट थी थ्री यूनिट बनाने की वो थी थ्री हंड्रेड रुपीज़, क्लियर, वो थी थ्री हंड्रेड रुपीज़ तीन यूनिट को बनाने की कॉस्ट। लेकिन जब आपने फोर्थ यूनिट बनाया तो जो टोटल कॉस्ट है वो थ्री हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ हो गई। जो फोर्थ यूनिट बनाया उसमें टोटल कॉस्ट क्या हो गई, थ्री हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ हो गई। तो अब आपको फाइंड आउट करना है मार्जिनल कॉस्ट, यानी कि फोर्थ यूनिट बनाने का एक्स्ट्रा कॉस्ट क्या आया। तो सिंपल सा क्या करना है, T C N, marginal cost को कैसे कैलकुलेट करना है, T C N minus T C N minus one, यानी total cost of nth unit minus total cost of nth minus one, यानी कि nth के प्रीवियस वाले यूनिट का क्या टोटल कॉस्ट था उसको माइनस कर देना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो थर्ड यूनिट तक कितना कॉस्ट था, थ्री हंड्रेड रुपीज़, थर्ड यूनिट तक बनाने का थ्री हंड्रेड रुपीज़ था। जैसे ही आपने फोर्थ यूनिट बनाया थ्री हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ आ गया। तो अब आपको मार्जिनल कॉस्ट कैलकुलेट करना है फोर्थ यूनिट का। तो फोर्थ यूनिट का टोटल कॉस्ट क्या है, थ्री फोर्टी, और थर्ड यूनिट का जो है टोटल कॉस्ट क्या है, थ्री हंड्रेड। तो थ्री फोर्टी माइनस थ्री हंड्रेड करेंगे तो आंसर आ जाएगा फोर्टी। क्लियर। तो मार्जिनल कॉस्ट क्या हो गया, फोर्टी, यानी कि एक एक्स्ट्रा यूनिट बनाने की कॉस्ट क्या आ गई, फोर्टी। तो addition to total cost when one more unit of output is produce, उसी को हम क्या कहते हैं, मार्जिनल कॉस्ट कहते हैं। इसको दूसरा फॉर्मूला भी कैलकुलेट करने का होता है, that is change in total cost divided by change in unit of output. Clear, change in total cost divided by change in unit of output. जहां पर आपको एक चीज और ध्यान रखना है कि marginal cost is not affected by fixed cost but affected by variable cost. तो जैसा कि पहले ही बताया कि फिक्स्ड कॉस्ट क्या है, चाहे आप जीरो यूनिट प्रोड्यूस करिए चाहे दस यूनिट प्रोड्यूस करिए, आपको जो है फिक्स्ड कॉस्ट सेम रहेगी, लेकिन जो वेरी करेगी वो वेरिएबल कॉस्ट वेरी करेगी। आप एक यूनिट बनाओगे तो अलग कॉस्ट आएगी, दो यूनिट बनाओगे तो अलग कॉस्ट आएगी, तीन यूनिट बनाओगे तो अलग कॉस्ट आएगी। तो इसलिए मार्जिनल कॉस्ट जो है वो फिक्स्ड कॉस्ट से वेरी नहीं करता है, फिक्स्ड कॉस्ट से अफेक्ट नहीं होता है, लेकिन उस पर वेरिएबल कॉस्ट का अफेक्ट पड़ता है। क्लियर। अब बात कर ले कि इसको कैसे कैलकुलेट करना है, कैसे ग्राफिकली प्रेजेंट करना है। तो आप यहाँ पे सबसे पहले शेड्यूल दे दिया जाएगा, जहाँ पर आपको total variable cost, total fixed cost और टोटल कॉस्ट दे दिया जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपको मार्जिनल कॉस्ट कैलकुलेट कर लेना है। तो मार्जिनल कॉस्ट किसके बेसिस पे कैलकुलेट होता है, टोटल कॉस्ट के बेसिस पे कैलकुलेट होता है। तो देखिए जीरो आउटपुट के लिए क्या है, टोटल कॉस्ट ट्वेल्व है टोटल फिक्स्ड कॉस्ट की वजह से, और वेरिएबल कॉस्ट यहाँ पर कोई नहीं है तो मार्जिनल कॉस्ट यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा। लेकिन जैसे ही आप फर्स्ट यूनिट बनाते हो, पहला यूनिट आप प्रोड्यूस करते हो, तो उस केस में जो टोटल कॉस्ट है वो एटीन रुपीज़ है, वो एटीन रुपीज़ है। तो अब यहाँ पर मार्जिनल कॉस्ट वन के लिए क्या हो जाएगी, marginal cost for first unit. तो वहाँ पर क्या करना है, marginal total cost of first unit minus total cost of previous unit. तो यहाँ पर टोटल कॉस्ट जो है वो फर्स्ट यूनिट के लिए कितना है एटीन और प्रीवियस यूनिट के लिए कितना है ट्वेल्व, यानी कि जीरो आउटपुट में भी टोटल कॉस्ट ट्वेल्व है, तो प्रीवियस कितना है टोटल कॉस्ट ट्वेल्व है, तो एटीन माइनस ट्वेल्व करेंगे सिक्स आ जाएगा। इसी तरीके से नेक्स्ट है जो सेकंड सेकंड यूनिट के लिए, तो सेकंड यूनिट के लिए टोटल कॉस्ट कितना है ट्वेंटी टू। अब ट्वेंटी टू में से प्रीवियस वाले टोटल कॉस्ट को माइनस करेंगे, यानी कि ट्वेंटी टू में से एटीन को माइनस करेंगे तो ट्वेंटी टू माइनस एटीन कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। क्लियर। तो इस तरीके से जो है आपको सभी बाकी के लिए मार्जिनल कॉस्ट कैलकुलेट कर लेना है। तो यूनिट वन के लिए सिक्स और फिफ्थ यूनिट के लिए इलेवन मार्जिनल कॉस्ट आ जाएगा। तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि सिक्स है, फोर है, फिर फाइव है, फिर नाइन है, इलेवन है। क्लियर। तो ये मार्जिनल कॉस्ट यहाँ पर आ गई। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि पहले डिक्रीज करेगा फिर इंक्रीज करेगा, पहले डिक्रीज कर रहा है फिर इंक्रीज कर रहा है मार्जिनल कॉस्ट। तो जो कर्व बनेगा कुछ इस तरीके से कर्व आपको देखने को मिलेगा, जहां पर एक्स एक्सिस पे आउटपुट रहेगा, वाई एक्सिस पे मार्जिनल कॉस्ट लिखेंगे, और जब सारे पॉइंट्स को मैच करेंगे मार्जिनल कॉस्ट और आउटपुट का, तो इस तरीके से आपको एक कर्व मिलेगा यू शेप में, जहां पर शुरुआत में पहले वो डिक्रीज करेगा, फिर एक मिड पॉइंट आएगा जहां से वो इंक्रीज करेगा। क्लियर। तो इस तरीके से जो है आपको मार्जिनल कॉस्ट को ग्राफिकली प्रेजेंट करना है। बात कर ले लॉन्ग रन कॉस्ट की, तो देखिए लॉन्ग रन कॉस्ट में क्या होता है कि सभी इनपुट्स जो है वेरिएबल होते हैं, सभी इनपुट्स क्या होते हैं वेरिएबल होते हैं, यहाँ पर कोई फिक्स्ड कॉस्ट होता ही नहीं है। तो इसीलिए यहाँ पर जो है तीन टाइप के कॉस्ट को कैलकुलेट करते हैं, long run total cost, long run average cost और लॉन्ग रन मार्जिनल कॉस्ट। तो long run average cost, total cost और मार्जिनल कॉस्ट कैसे कैलकुलेट करते हैं वो आपने शॉर्ट रन में देख लिया है, उसी तरीके से जो है लॉन्ग रन में भी कैलकुलेट किया जाएगा। क्लियर, सेम फॉर्मूला होगा, बस यहाँ पर जब आप फॉर्मूला यूज़ करेंगे जो डेटा आएगा उस डेटा के हिसाब से कर्व जो है थोड़ा सा वो वेरी कर सकता है, एग्जैक्टली आपको सेम कर्व देखने को नहीं मिलेगा जैसा कि शॉर्ट रन में कर्व देखने को मिला था। Clear, wish you all the best, keep watching.